हाय एवरीवन, यह है अपनी HTML and CSS video series का वीडियो नंबर सिक्स, जिसमें आज हम फॉन्ट टैग को समझेंगे। फॉन्ट टैग का यूज़ हम कब करते हैं? बेसिकली फॉन्ट टैग का यूज़ हम करते हैं जब मान लीजिए हमको अपने वेब पेज के अंदर जो टेक्स्ट है उसको एडिट करना हो, यानी कि उसका साइज चेंज करना हो, कलर चेंज करना हो, या फिर हमको जिसका फॉन्ट फैमिली है यानी कि जो फॉन्ट फेस है उसको चेंज करना हो, तब हम फॉन्ट का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं इनपुट के अंदर मान लीजिए कुछ इस तरह का टेक्स्ट लिखता हूँ, जिसमें मैं सबसे पहले मैंने यहाँ पर हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है, जो कि हमारा नॉर्मल फॉन्ट के अंदर लिखा हुआ है, यहाँ पर हमने कोई भी चेंज नहीं किया है। देन अगला जो हमने यहाँ पर हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है उसका हमने यहाँ पर कलर रेड कर दिया है, ठीक है। इस तरह से जो हम यहाँ पर स्पेसिफिक हमने यहाँ पे जो एडिटिंग की है फॉन्ट के अंदर, इसे हम बोलते हैं एट्रीब्यूट्स, ठीक है। तो जो ये कलर है ये क्या है, ये फॉन्ट का एट्रीब्यूट है, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर तीसरी लाइन में भी हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है, जिसके अंदर हमने क्या किया है, यहाँ पर फॉन्ट में यहाँ पर क्या किया हमने साइज चेंज किया, जो कि हमने थर्टी किया है। तो यहाँ पर हमने फॉन्ट के अंदर भी कुछ एडिटिंग की है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, ये भी एक एट्रीब्यूट है, ठीक है। और देन हमने फोर्थ लाइन में यहाँ पर इसका जो फॉन्ट फेस है वो चेंज किया है, ठीक है। अब अगर इसको हम सेव करके रन करते हैं तो हमको आउटपुट किस तरह का दिखाई देगा वो आप यहाँ पर देख सकते हो। हमारा जो नॉर्मल फॉन्ट है वो हमें नॉर्मल दिखाई दे रहा है। देन जो हमने एट्रीब्यूट देकर यहाँ पर इसका कलर रेड किया है वो हमें इस तरह से दिखाई देगा। हमने साइज थर्टी किया है तो जो टेक्स्ट का साइज है वो थर्टी हो जाएगा। उसके बाद जो हमने यहाँ पर फॉन्ट फेस चेंज किया है तो वो यहाँ पर फॉन्ट फेस चेंज हो जाएगा। उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि फॉन्ट टैग का यूज़ हम कब करते हैं। एक बार इसको हम प्रैक्टिकली भी देख लेते हैं। यहाँ पर हमने ऑलरेडी चार बारी हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है, तो यहाँ पर मैं इसका जो टैग है वो चेंज कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने टैग चेंज कर दिया है। अब पहले टैग को हम ऐसा का ऐसे ही छोड़ देंगे, इसके अंदर मैं कोई भी एट्रीब्यूट नहीं दूंगा। सेकंड वाले टैग के अंदर यहाँ पर हम इसका कलर चेंज करेंगे, कलर कर देंगे रेड। इसके बाद थर्ड वाले में यहाँ पर हम इसका साइज चेंज करेंगे और फोर्थ वाले में हम इसका जो फॉन्ट फेस है उसको चेंज कर देंगे। इसको सेव करते हैं और रन करके देखते हैं कि हमारा जो वेब पेज है उस पर क्या चेंजेस मिले हैं हमको। यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा वेब पेज है वो कुछ इस तरह का शो हो रहा है, जिसमें जो हमारा पहला हेलो वर्ल्ड है वो नॉर्मल हेलो वर्ल्ड है, यहाँ पे हमने कोई भी चेंज नहीं किया है। सेकंड वाले हेलो वर्ल्ड के अंदर यहाँ पे हमने जो एट्रीब्यूट दिया था वो रेड कलर दिया था, तो यहाँ पर इसका कलर चेंज हो चुका है। थर्ड वाले में हमने इसका साइज एट्रीब्यूट दिया था जो कि थर्टी दिया था, तो यहाँ पे इसका साइज थर्टी हो चुका है। और फोर्थ वाले में हमने इसका फॉन्ट फेस चेंज किया था, तो वो यहाँ पर आपको शो हो रहा है, ठीक है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि हम HTML के अंदर फॉन्ट टैग का यूज कब और कैसे करते हैं।